हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में जो delhivery का IPO आने जा रहा उसके ऊपर बात करेंगे। हम इस IPO का डिटेल एनालिसिस करके आपको बताएंगे कि इस IPO में आपको अप्लाई करना है या फिर इसको अवॉइड करना। साथ ही साथ जो लोग बोल रहे हैं ये IPO थोड़ा सा महंगा दिख रहा है, तो यहाँ पे हम फाइंड करने की कोशिश करेंगे कि क्या delhivery का IPO वाकई महंगा है या फिर ये सस्ता है या फिर फेयर वैल्यू है। साथ ही साथ इसके फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करेंगे, इसके पीयर से हम इसका कंपेरिजन करेंगे और ग्रे मार्केट इन डब्बा बाजार में इस IPO का कैसा डिमांड है, इन सब के ऊपर हम एक एक करके इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो अगर आप delhivery ipo में अप्लाई करने की सोच रहे हैं तो एक बार आप इस वीडियो को जरूर देख लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम delhivery ipo के ओवरव्यू के ऊपर बात करना चाहेंगे। अगर आप इस IPO के ओवरव्यू के ऊपर बात करें, Delhivery largest fully integrated logistic company है इंडिया का इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू। अगर हम इसके नेशन वाइज प्रेजेंस की बात करें तो इसका ऑल ओवर इंडिया में लगभग प्रेजेंस है। अगर हम पिन कोड के हिसाब से देखें तो इसका जो प्रेजेंस है वो 17,045 पिन कोड में है। अगर हम परसेंटेज वाइज देखें तो लगभग इसका 88.3% पिन कोड में इसका प्रेजेंस है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नेशन वाइड इसका कितना ज़्यादा वास्ट प्रेजेंस है। वहीं अगर हम इसके बात करें तो ये आपका Gurugram based logistic service provider पहला यूनिकॉर्न कंपनी है जो कि आपका स्टॉक मार्केट में लिस्ट होने जा रहा है, जिसको सेबी की तरफ से मंजूरी मिल चुकी है और वो IPO आपका इलेवेंथ ऑफ मई को लॉन्च होने जा रहा है। अगर हम इसके ओवरव्यू के ऊपर बात करें तो ये आपका Gurugram based logistic service provider company है और ये आपका इंडिया का फर्स्ट यूनिकॉर्न कंपनी है जो कि आपका स्टॉक मार्केट में लिस्ट होने जा रहा है। वहीं इसके ऊपर एक निगेटिव चीज़ है कि कंपनी का जो रेवेन्यू है वो आपका 2021 में 3838 करोड़ का रेवेन्यू था, लेकिन अगर हम इसके लॉस के ऊपर बात करें तो कंपनी का जो लॉस था वो था 4155 करोड़, यानी 2021 में जितना इसका रेवेन्यू था उससे कहीं ज़्यादा इसका लॉसेस था और कंपनी अभी तक प्रॉफिट में नहीं आया। जब हम इसके फाइनेंशियल्स को देखेंगे तो वहाँ पे और डिटेल से बात करेंगे। तो चलिए इसके हम स्ट्रेंथ के ऊपर बात करते हैं, फिर हम इसके निगेटिव्स के ऊपर बात करेंगे, फिर आगे और भी डिटेल्स के ऊपर धीरे-धीरे बात करेंगे। तो हम इसके IPO ऑब्जेक्टिव के ऊपर बात करने जा रहे हैं, यानी IPO से जो पैसा आएगा उसका कहाँ इस्तेमाल करेगा उसके ऊपर बात करने जा रहे हैं और ये बहुत क्रूशियल इन्फॉर्मेशन होता है। तो कंपनी का अगर हम IPO ऑब्जेक्टिव के ऊपर बात करें तो ऑर्गेनिक ग्रोथ में लगाएगा पैसा जो IPO से आने जा रहा, उसके अलावा जो इसका एक्विजिशन है या फिर स्ट्रेटजिक इनिशिएटिव है, यानी जो कंपनी अपने आप को फ्यूचर में ग्रो करने जा रही है उसके हिसाब से जो भी एक्सपेंसेस आएंगे IPO से जो पैसा आएगा उसमें वो लगाएगा। यानी IPO ऑब्जेक्टिव काफ़ी क्लियर है, पॉजिटिव है IPO ऑब्जेक्टिव, उसमें कुछ भी निगेटिव नहीं है। उसके अलावा जो सारे IPO मिल जाएगा जनरल कॉर्पोरेट पर्पस, तो IPO ऑब्जेक्टिव ठीक ठाक है, पॉजिटिव है, इसमें कुछ भी निगेटिव नहीं है। अब हम इसके स्ट्रेंथ यानी पॉजिटिव्स के ऊपर बात करना चाहेंगे।
जो पॉजिटिव्स के ऊपर अगर हम बात करें तो सबसे पहला क्या है, ये आपका one of the fastest growing fully integrated logistic service provider company है इंडिया का। और इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी बताया था कि ये आपका पहला यूनिकॉर्न कंपनी है जो कि आपका स्टॉक मार्केट में लिस्ट होने जा रहा है। और अगर हम इसके प्रेजेंस के ऊपर बात करें तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया कि इसका ऑल ओवर इंडिया में प्रेजेंस है। अगर हम यहाँ पे परसेंटेज वाइज देखें तो इसका 88.3% पिन कोड में प्रेजेंस है, यानी टोटल इंडिया में 19,300 करीब पिन कोड है, जबकि इसका प्रेजेंस है आपका 17,045 पिन कोड में इसका प्रेजेंस है। तो इसका वास्ट प्रेजेंस है जिससे ये अपने रेवेन्यू को कंटिन्यूसली इंक्रीज करते जा रहा है। वहीं इसने एक टारगेट भी अचीव किया है। अगर हम रिसेंट अचीवमेंट की बात करें तो ये टोटल आपका 289.20 मिलियन एक्सप्रेस पार्सल डिलीवर कर चुका है सक्सेसफुली। तो इससे देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा पार्सल डिलीवर कर रहा है और इस फील्ड में ये काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है, अपने पीयर्स को बहुत ज़्यादा टक्कर दे रहा है। कुछ और आप स्ट्रेंथ के ऊपर बात कर सकते हैं। साथ ही साथ इसके पास काफ़ी हाईली क्वालिफाइड और प्रोफेशनल मैनेजमेंट टीम भी है, जिसके कारण से कंपनी इतना तेज़ी से ग्रो कर रहा है और पहला यूनिकॉर्न कंपनी बनने जा रहा है जो कि आपका स्टॉक मार्केट में एंट्री करने जा रहा है। तो यहाँ पे अब हम DELHIVERY के निगेटिव्स के ऊपर बात करने जा रहे हैं। अगर हम इसके निगेटिव्स के ऊपर बात करें तो इसका जो डिपेंडेंसी है वो अपने थर्ड पार्टी पे बहुत ज़्यादा है और इसका जो पार्टनर्स है उसके ऊपर भी डिपेंडेंसी इसका बहुत ज़्यादा है। तो वहाँ से अगर इसका रिलेशन ख़राब होता है या फिर वहाँ से इसका रेवेन्यू नहीं आ पाता है तो फिर इसका ओवरऑल इंपैक्ट इसके बिजनेस मॉडल और फाइनेंशियल्स पे देखने को मिल सकता है। यानी इसका जो बिजनेस ग्रो कर रहा है उसमें इसके थर्ड पार्टी जो प्लेयर है उनका बहुत बड़ा हाथ है। उसके बाद अगर इसका थर्ड पार्टी के साथ कुछ इश्यू होता है जिसके बारे में अभी मैंने डिस्कस किया था, या फिर उसके साथ रिलेशन ठीक नहीं रहता है, तो इससे इसके ओवरऑल ब्रांड इमेज को धक्का पहुंचेगा। उसके बाद कंपनी का जो डाउनग्रेड है वो स्टार्ट हो सकता है। ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा। और इस तरह के कंपनी को बहुत सारे डेटा मेंटेन करना रहता है। इस तरह का डेटा अगर उनके पास लॉस हो जाता है या फिर चोरी हो जाता है या फिर हैक कर लिया जाता है तो इससे भी कंपनी के ऊपर निगेटिव इंपैक्ट आएगा। एज ए रिजल्ट इसका इंपैक्ट इसके फाइनेंशियल्स पे भी देखने को मिल सकता है। और आने वाले टाइम में अगर पेंडेमिक और इंक्रीज होता है, कोरोना वायरस का जो केसेस है वो और इंक्रीज होता है, तो इससे भी इसको इंपैक्ट रखता है, क्योंकि इसका जो डिलीवरी सिस्टम रहता है वो बहुत ज़्यादा फास्ट रहता है। उसके पेंडेमिक कारण से इसका डिलीवरी सिस्टम बहुत स्लो हो जाता है। एज ए रिजल्ट इसका रेवेन्यू भी थोड़ा सा डिप होता हुआ दिखता है। तो ये सारे निगेटिव है जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, इस सब के ऊपर आपको ध्यान देना पड़ेगा। वहीं अब हम DELHIVERY IPO के डिटेल्स के ऊपर बात कर लेते हैं। आईपीओ कब ओपन होगा, प्राइस बैंड क्या, फलाना ठिकाना, ये सब बात कर लेते हैं। तो ये आईपीओ जो ओपन हो रहा है 11 मई को ओपन हो रहा है और 13 मई को क्लोज हो जाएगा। प्राइस बैंड की अगर हम यहाँ पे बात करें तो 462 से लेके 487 इसका प्राइस बैंड है। फ्रेश इशू है इसमें आपका 4000 करोड़, यानी इस आईपीओ में से 4000 करोड़ कंपनी के पास जाएगा और ऑफर फॉर सेल है 1235 करोड़, यानी इस आईपीओ से जो भी पैसा आएगा उसमें से सिर्फ 1235 करोड़ ही कंपनी के पास नहीं जाएगा, ये जाएगा जो लोग अपना शेयर्स बेचते हैं उनके पास जाएगा। और टोटल आईपीओ साइज है आपका 5235 करोड़। इसमें लॉट साइज जो डाला गया वो 30 शेयर्स का लॉट साइज डाला गया। इसका जो फेस वैल्यू है रुपीज़ वन रखा गया, यानी फेस वैल्यू यहाँ पे बहुत कम कर दिया गया, जनरली टेन रहता है, यहाँ पे वन रखा गया। रिटेल एलोकेशन टेन परसेंट रखा गया, लॉस मेकिंग कंपनी है तो रिटेल एलोकेशन कम रखना मजबूरी है इसका। उसके बाद लिस्टिंग में एनएसई और बीएसई दोनों पे लिस्टिंग होने जा रहा है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट अगर आप इस आईपीओ के लिए जाते हैं तो मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगा फोर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड टेन। तो अगर आप रिटेल कोटा से अप्लाई करते हैं तो मैक्सिमम आप इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं one lakh eighty nine thousand nine thirty rupees. तो ये रहा आईपीओ डिटेल्स, इसको आप देख सकते हैं। बाकी आप यहाँ पे आईपीओ टाइमलाइन भी देख सकते हैं, कब आईपीओ लिस्ट होगा, किस दिन आपको शेयर का अलॉटमेंट मिलेगा, वो सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अब हम delhivery के फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करने जा रहे हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है जिससे हम डिसीजन लेते हैं कि आईपीओ में अप्लाई करना है या नहीं करना। इसके बाद वैल्यूएशंस होता है। तो फाइनेंशियल्स के ऊपर सबसे पहले यहाँ पे हम टोटल एसेट के ऊपर बात करना चाहेंगे। टोटल एसेट देख सकते हैं कंटिन्यूसली इंक्रीज ही हो रहा है, ईयर ऑन ईयर इंक्रीज ही हो रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो डेटा है ये आपका F Y nineteen, twenty, twenty one और एफ वाई ट्वेंटी टू का भी डेटा है, यानी इसमें फ्रेश डेटा भी डाला गया है। टोटल रेवेन्यू की बात करें, टोटल रेवेन्यू भी देख सकते हैं आपका एफ वाई नाइनटीन, ट्वेंटी और ट्वेंटी वन में कंटिन्यूसली इंक्रीज किया है, लेकिन एफ वाई ट्वेंटी टू में यहाँ पे हमें डिक्रीज देखने को मिला है इसके टोटल रेवेन्यू में, जो इसके लिए निगेटिव इंपैक्ट लेके आता है। एक्सपेंसेस के ऊपर बात करें तो एक्सपेंसेस भी इसके साथ साथ इंक्रीज हुआ है, ईयर ऑन ईयर इंक्रीज ही हुआ है। जब इसको आईपीओ लाना था तो ये अपना एक्सपेंस भी थोड़ा सा कम किया, थोड़ा क्या बहुत कम किया है, लेकिन फिर भी जो कंपनी ओवरऑल लॉस में ही है। अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, देख सकते हैं कंपनी कंटिन्यूसली पिछले लास्ट फाइनेंशियल ईयर से लॉस में ही, यानी एक भी फाइनेंशियल ईयर इसने प्रॉफिट नहीं कमाया, लास्ट चारों फाइनेंशियल ईयर इसमें लॉस ही है। तो ये आपका लॉस मेकिंग कंपनी है, कभी प्रॉफिट का इसने स्वाद नहीं चखा। तो इस तरह की कंपनी में अप्लाई करने से पहले आपको पेटीएम को याद कर लेना चाहिए। पेटीएम भी बहुत बड़ा ब्रांड था, इसी की तरह ब्रांड था, इससे ज़्यादा पॉपुलर ब्रांड था, लेकिन वो लॉस मेकिंग कंपनी था और वैल्यूएशन उसने बहुत ज़्यादा हाई रखा था, जिसके कारण से अभी उसका क्या हाल है देख सकते हैं। तो delhivery में भी अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो सोच समझ के, क्योंकि कंपनी आपका लॉस मेकिंग है, अभी तक कभी प्रॉफिट नहीं कमाया। और एक चीज़ आप देख सकते हैं, लास्ट फाइनेंशियल इसने 4000 करोड़ से ज़्यादा का लॉस किया था। इस बार लॉस जरूर कम किया क्योंकि इसको आईपीओ लाना, उस लिहाज से लॉस कम करना पड़ेगा, नहीं तो आईपीओ सब्सक्राइब नहीं होगा। लेकिन अभी भी 1295 करोड़ का लॉस है, जो कि बहुत बड़ा लॉस है। तो ओवरऑल इसका फाइनेंशियल्स नॉट गुड है। फाइनेंशियल्स को यहाँ पे हम नॉट गुड लिख सकते हैं। फाइनेंशियल्स में कुछ भी अच्छा हमें नहीं दिख रहा, सिर्फ एक टोटल एसेट छोड़ के बाकी कुछ भी अच्छा नहीं है। अगर हम इसके मार्जिन्स के ऊपर बात करें तो मार्जिन्स भी कंप्लीट निगेटिव में ही है, कुछ भी वहाँ पे पॉजिटिव नहीं है। वहीं अब हम इसके वैल्यूएशंस के ऊपर बात करते हैं। अगर आप इसके वैल्यूएशंस को देखो तो अर्निंग पर शेयर्स निगेटिव है, minus eight rupees per shares, यानी इस आईपीओ में अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आप अर्निंग्स की ज़्यादा उम्मीद नहीं कीजिए। इनफैक्ट आप लॉस की उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अर्निंग्स जो है वो आपका minus eight rupees per shares है।
बाकी कोई भी डेटा अवेलेबल नहीं है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें तो ये भी आपका माइनस लगभग 15% के करीब है, यानी आप यहाँ पे अच्छे खासे रिटर्न की भी उम्मीद नहीं कर सकते हैं। नेट एसेट वैल्यू की बात करें तो ये आपका 54.79 पर इक्विटी शेयर्स है। अगर हम upper offer price to book value या फिर एनएवी की बात करें तो ये आपका 8.8 टाइम्स रह रहा है। तो ऊपर जो हमने डिटेल्स देखा उस लिहाज से आईपीओ ये हमें थोड़ा सा एक्सपेंसिव ही लग रहा है। ये आईपीओ बिल्कुल भी आपका सस्ता नहीं है। तो यहाँ पे अब हम इसके वैल्यूएशंस का रिव्यू करते हैं। अगर हम यहाँ पे मार्केट कैप टू रेवेन्यू की बात करें तो ये आपका 5.5 टाइम्स के करीब होता है। अगर हम इसके पीयर्स से कंपेयर करें तो इसके पीयर्स से इनलाइन है, मतलब पीयर्स के बराबर ही इसका वैल्यूएशंस है। लेकिन इसका जो पीयर्स है वो ब्लू डार्ट है, इस फील्ड का नंबर वन कंपनी है, दिग्गज कंपनी है, जो कि कंटिन्यूसली आपका प्रॉफिट में है और ये कंपनी कंटिन्यूसली आपका लॉस में है। तो लॉस में होने के बावजूद भी वैल्यूएशंस अपने पीयर्स के बराबर रखा है, यानी जो इस फील्ड का दिग्गज कंपनी है उसके बराबर रखा है। इस लिहाज से इस आईपीओ को हम एक्सपेंसिव बोल सकते हैं। यानी जो लोग बोल रहे थे कि delhivery का आईपीओ एक्सपेंसिव है, हाँ रियली एक्सपेंसिव है, लॉस मेकिंग कंपनी है और वो अपना वैल्यूएशंस रेवेन्यू के फाइव टाइम्स रख रहा है और इसका upper offer price to book value भी 8.8 टाइम्स है। तो इस फील्ड का जो दिग्गज कंपनी है ब्लू डार्ट, अगर उसके बराबर तुम वैल्यूएशंस रख रहे हो तो उसके कंपटीशन में नहीं हो, उससे बहुत नीचे हो, उसके बराबर वैल्यूएशंस रखना फेयर नहीं है, ये एक्सपेंसिव है, ये आपका पूरा का पूरा एक्सपेंसिव आईपीओ है। तो इस तरह के एक्सपेंसिव आईपीओ में आपको क्या करना, अप्लाई करना या फिर अवॉइड करना, वो हम जस्ट इसके ऊपर बात करेंगे। उससे पहले हम कुछ और डिटेल्स के ऊपर बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे अब हम delhivery के उसके पीयर्स से कंपेरिजन करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले इस फील्ड का जो नंबर वन है वो है आपका ब्लू डार्ट। इसके अगर हम मार्केट कैप की बात करें तो इसका मार्केट कैप है sixteen thousand one thirty nine crore करीब। उसके बाद दूसरे नंबर पे एल कार्गो, इसके मार्केट कैप की बात करें तो eight thousand three hundred twenty one crore का मार्केट कैप है। अगर हम इन दोनों कंपनी को देखें तो आपका ब्लू डार्ट 101 करोड़ के प्रॉफिट में है और ऑल कार्गो आपको 78 करोड़ के प्रॉफिट में, यानी ये सारे कंपनी आपका प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, जबकि delhivery अभी तक प्रॉफिट नहीं बनाया, वो अभी तक नुकसान में ही रहा है। तो इस लिहाज से अगर वैल्यूएशन इसके बराबर रख रहा है, जबकि पीई और आरओसी सारा का सारा निगेटिव में है, नेट सेल्स भी इससे कम ही है, तो उस लिहाज से अगर आप वैल्यूएशन इसके बराबर रख रहे हो तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। इसलिए मैंने बोला कि ये जो आईपीओ है जो delhivery का आने जा रहा वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। तो इस आईपीओ में आपको क्या करना, अप्लाई करना या फिर अवॉइड करना, उसके ऊपर हम आएंगे। उससे पहले एक और चीज़ इसका देखना चाहेंगे, ग्रे मार्केट यानी डब्बा बाजार में इस आईपीओ कैसा डिमांड है उसके ऊपर हम बात करेंगे, फिर हम फाइनल कंक्लूजन पर आएंगे कि इस आईपीओ में हमें क्या करना है। अगर हम इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो एज ऑन सिक्स मई 2022 इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम है आपका ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर शेयर्स करीब, यानी ग्रे मार्केट में भी इसका डिमांड उतना ज़्यादा नहीं है। पहले आपका था थर्टी फाइव रुपीज़ करीब, जो कि घट के आपका रह गया है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर शेयर्स करीब। यानी अगर आप इस आईपीओ में अप्लाई कर रहे हैं तो आप लिस्टिंग गेंस की उम्मीद ना करें, यहाँ पे लिस्टिंग गेंस मिलने के चांसेस बहुत कम है। अगर लिस्टिंग गेंस मिलता भी है तो आपको टेन परसेंट से twenty percent maximum listing gains मिल सकता है। लेकिन इस आईपीओ में अप्लाई करना रिस्की हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे पेटीएम जैसा हाल हो सकता है, क्योंकि वैल्यूएशंस बहुत महंगा रखा गया है और कंपनी अभी तक प्रॉफिट में आया भी नहीं है, हमेशा से लॉस में ही है। तो उस लिहाज से अगर आपको इस आईपीओ में फाइनल कंक्लूजन लेना है तो इस आईपीओ को आप चाहो तो अवॉइड कर सकते हो, लेकिन अगर आप रिस्क लेने को तैयार हो 10% से 20% प्रॉफिट के लिए तो फिर आप इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हो एज अ लिस्टिंग गेन। अगर आप लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म में भी इस आईपीओ में आप अवॉइड ही करो, क्योंकि अगर आप लॉन्ग टर्म में जाना चाहते हो तो इस फील्ड का जो दिग्गज है ब्लू डार्ट के साथ आप जा सकते हो, वहाँ पे लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा ग्रोथ पोटेंशियल देखने को मिलेगा और वो आपको अच्छा अपसाइड मोमेंटम भी दिखा सकता है। तो इससे ज़्यादा रिवॉर्ड आपको ब्लू डार्ट से देगा अगर आपको इस फील्ड की कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना भी है तो। तो लॉन्ग टर्म हो या फिर लिस्टिंग गेंस हो, दोनों के लिए इसको आप अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि आईपीओ बहुत महंगा है। वैसे भी stock market loss making company को पसंद नहीं करता है। यहाँ पे एक क्वार्टर का रिजल्ट खराब आ जाता है तो स्टॉक आपका 10 से 20% का डाउनफॉल मूव दिखा देता है। और यहाँ पे अगर कंपनी आगे चल के लॉस ज़्यादा हो जाता है तो फिर इसका सोचिए क्या हाल होगा, पेटीएम जैसा हाल हो सकता है, 20 से 50% का वापस से डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। इसलिए इस कंपनी में अप्लाई करना बहुत ज़्यादा रिस्की है। अगर आप रिस्क लेने को तैयार हो तो अप्लाई कीजिए, अदरवाइज आप इस कंपनी को छोड़ सकते हो। और भी बहुत सारे आईपीओ आ रहे हैं, वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पे ग्रोथ के चांसेस अच्छे खासे दिख रहे हैं। तो यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप आईपीओ में अप्लाई करने की सोच रहे हैं और अभी तक आपका Demat account नहीं है तो यहाँ पे आप UPSTOX, zerodha या फिर Angel Broking किसी में भी आप फ्री में Demat account ओपन कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप इन तीनों में चाहो किसी में भी Demat account ओपन कर सकते हो और फ्री में आप आईपीओ में अप्लाई कर सकते हो। फ्री में यहाँ पे आपका Demat account भी ओपन हो जाएगा। सो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।